अल्लाहु अकबर।
हिंदुस्तान के दिल्ली शहर में कई पीरों और फ़कीरों की आमाद हुई, जिन्होंने हिंदुस्तान के लोगों को खुदा की इबादत के साथ साथ नेकी और आपसी रवादारी की शिक्षा दी। नमस्कार, मैं हूं अलका जायसवाल और आप देख रहे हैं Boldsky. यही वजह है दिल्ली में कई रूहानी शख्सियतों की मज़ार और दरगाह मौजूद है। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हजरत निजामुद्दीन औलिया की। जी हाँ, आज यानी नौ अक्टूबर को उनका जन्मदिन है। बात करें हजरत निजामुद्दीन औलिया की दरगाह की तो यहाँ हर लोग सैकड़ों की तादाद में बाबा के मुरीद आते हैं। जी हाँ, उनकी इबादत करने के लिए ना सिर्फ दिल्ली वाले होते हैं बल्कि दिल्ली के बाहर भी लोग अक्सर यहाँ आते हैं। और बात करें ना सिर्फ इसमें हिंदुस्तानी बल्कि विदेशों से भी हजारों लोगों की संख्या में यहाँ बाबा की दरगाह में वो अपनी अर्जी लगाते हैं। तो चलिए जानते हैं हजरत निजामुद्दीन औलिया से जुड़ी कुछ खास बातें। हजरत निजामुद्दीन औलिया का पूरा नाम हज़रत ख्वाजा सैयद मोहम्मद निजामुद्दीन औलिया है। इनकी पैदाइशी कब हुई इसके बारे में लोगों की राय एक जैसी नहीं है। ऐसा माना जाता है कि निजामुद्दीन औलिया का जन्म नौ अक्टूबर बारह सौ अड़तीस को बदायूं में हुआ था, जबकि कुछ लोगों का मानना है कि उनका जन्म साल बारह सौ तैंतीस को तथा कुछ का मानना है कि उनका जन्म साल बारह सौ छब्बीस को हुआ था। इनके पिताजी का नाम हज़रत सैयद अहमद बुखारी था। कहा जाता है कि इन्होंने अपने जन्म के तुरंत बाद इस्लामिक कलमा पढ़ा था। इनकी माता का नाम बीबी जुलेखा था, जो एक पाक औरत थी और अपना सारा वक्त खुदा की इबादत में लगाती थी। बीबी जुलेखा बदायूं के ख्वाजा और बुखारी की पुत्री थी। सुल्तान अल्तमश के दौर में इनके बुजुर्ग बुखारी में हिंदुस्तान आ गए। लाहौर के कुछ समय ठहरने के बाद वो बदायूं आ गए और सदा के लिए यहीं बस गए। उस दौर में बदायूं को मदीनात उल औलिया कहा जाता था और यहाँ इस्लामी शिक्षा हासिल करने का एक अहम स्थान बन चुका था। यही नहीं, सूफी और संतों के लिए भी ये स्थान खास अहमियत रखता था। निजामुद्दीन औलिया जब सिर्फ पाँच साल के हुए तो उनके पिता का साया उनके सर से हट गया। उनकी माता बीबी जुलेखा, जो कि खुद एक शिक्षिका थी, उन्होंने इन्हें इस्लामिक तालीम के लिए मौलाना अलाउद्दीन असूली को सौंप दिया। इसके बाद हज़रत अली मौला बुजुर्ग बदायूनी के हाथों दस्तारे फजीहत हासिल की। उस वक्त अली मौला ने कहा था कि निज़ामुद्दीन खुदा के अलावा किसी के आगे सर नहीं झुकाएगा। हज़रत निज़ामुद्दीन बीस साल के हुए तो अपनी माता और बड़ी बहन के साथ दिल्ली आ गए। कुछ साल बाद निज़ामुद्दीन अजोधर चले गए, जो आज पाकपटन शरीफ पाकिस्तान में स्थित है, जहां उनकी मुलाकात रूहानी ताकत के मालिक आला दर्जा के आलिम बाबा फरहुद्दीन से हुई। बाबा फरहुद्दीन ने ज़रूरी शिक्षा देने के बाद इन्हें एक खिलाफत नाम दिया गया और दिल्ली जाने के लिए कहा गया। निज़ामुद्दीन औलिया वापस आ गए और अपने आखिरी वक्त तक दिल्ली में ही रहकर खुदा की इबादत व लोगों की खिदमत करते रहे। बाद में इस जगह का नाम निज़ामुद्दीन पड़ गया, जो आज तक है। उन्होंने लोगों को आपसी मोहब्बत, नेकी और ईमानदारी करने की तालीम दी। उनका कहना था, दुनिया का हर इंसान खुदा का ही बनाया हुआ है और इसलिए इंसान से मोहब्बत ही सही मायनों में खुदा से मोहब्बत है। बाबा निज़ामुद्दीन औलिया शमा यानी कव्वाली के बहुत शौकीन थे। यही वजह है कि मौसीकी में कव्वाली के फ़न को तश्कील देने वाले मशहूर मकबूल सूफ़ी शायर अमीर खुसरो उनके मुरीद भी थे और दोस्त भी। इनकी मृत्यु तीन अप्रैल साल तेरह सौ पच्चीस को इनकी ही दरगाह निज़ामुद्दीन दरगाह, जो कि दिल्ली में स्थित है, उसमें हुई। हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया के निधन के पश्चात पूरा जनमानस शोक संतप्त हो गया। आज भले ही निज़ामुद्दीन औलिया हमारे बीच नहीं हैं, लेकिन उनके द्वारा दिए गए उपदेश, मानव के प्रति प्रेम और सेवा भावना गुणों के कारण लोग उन्हें महबूब ए इलाही का दर्जा देते हैं।
तो ये थी हजरत निजामुद्दीन औलिया से जुड़ी कुछ खास बातें। आप क्या नया जानना चाहते हैं? Let me know in comment section. Till then bye bye और चैनल Boldsky को सब्सक्राइब करना ना भूलें।